भारतीय संस्कृति में यज्ञ, योग एवं आयुर्वेद जैसी अमूल्य विद्याएँ हैं, जिसका मूल है वेद। इतिहास की ओर दृष्टि डालें तो भगवान राम, भगवान कृष्ण से लेकर राजा महाराजाओं, ग्रामवासियों व अरण्यवासी ऋषियों की कुटियों तक नित्य व नैमित्तिक यज्ञों का प्रचलन देखने को मिलता है।
योग साधना के पहले हम हवन करते हैं, हवन थेरेपी करते हैं। वहाँ बहुत सारे छोटी मोटी बीमारी के लोग आकर उनका लाभ लेते हैं। तो एक बार एक माता पिता कपल आए थे, तो उनके हाथ में बहुत बड़ा फ़ाइल था, बहुत मायूस होके आए थे। तो नरसी भाई और हमारी सभी टीम ने उनसे कंसल्ट किया, तो उन्होंने बताया कि मेरी बेटी है, कितने साल की? 20 साल की। 20 साल की बेटी है, कोमा में है, उसे कुछ पता नहीं चलता, आँखों के सामने भी अंधेरा है, पूरे बेड पर सब जगह नली लगाई हुई है, नाक में नली है, गले में नली है, सब जगह पाइप लगाया हुआ है, उसे कुछ समझ में नहीं आ रहा है क्या हो रहा है। कोमा में आपको पता होगा कि इंसान को कुछ भी पता नहीं चलता है, सिर्फ श्वास प्रश्वास चलती रहती है, बाकी आसपास कुछ भी पता नहीं चलता। तो उन्होंने उनके बारे में कहा कि उसको बहुत सर दुखता था पहले, तो ऐसे फ्रिक्वेंटली उसको होने लगा था। तो एक बार इतना सर दुखने लगा कि उसका सर फटने लगा और आँखों के सामने अंधेरा छाने लगा। तो उन्होंने तुरंत डॉक्टर के पास लेके गए। डॉक्टर ने कहा कि तुरंत इनका एमआरआई कराओ। तो एमआरआई जब करवाया तो डॉक्टर को पता चला कि पिट्यूटरी ग्लैंड में गांठ है, ट्यूमर जैसे गांठ है। तो उन्होंने बोला तुरंत ऑपरेशन करना पड़ेगा, लेकिन इसका हम गारंटी नहीं दे सकते, मतलब ठीक होगी नहीं होगी, कोमा में भी जा सकती है, जिंदा भी रह सकती है, हम कुछ गारंटी देंगे नहीं, लेकिन ऑपरेशन करना पड़ेगा। तो अभी हम जब डॉक्टर के सामने जाते हैं तो लाचार होके जाते हैं, हमारे लिए डॉक्टर ही भगवान होता है, तो जो आप बोलोगे वो करना पड़ेगा। तो ऑपरेशन तो हो गया, लेकिन उनकी बेटी कोमा में चली गई। 20 साल की बेटी इंजीनियरिंग स्टूडेंट थी, सेकेंड ईयर स्टूडेंट है, तो वो पूरी बेड में आ गई। एक ऑपरेशन करने के बाद एक महीना तक बेड में थी। डॉक्टर ने बोला अब इनको लेके जाओ, और कितने दिन रखोगे यहाँ? तो उन्होंने बोला कि हम घर लेके जाके भी क्या करेंगे, उतनी सुविधा तो है नहीं, तो आप यहीं रखो। तो उन्होंने बोला हम यहाँ नहीं रखेंगे, आप दूसरे हॉस्पिटल में लेके जाओ। तो अपोलो हॉस्पिटल वाशी में वहाँ उनको लेके गए, वहाँ तीन महीने तक रखा, लेकिन कोई प्रोग्रेस नहीं। तो उन्होंने सुना था कि यहाँ कैंसर के पेशेंट आते हैं, उनका ठीक हुआ है, ऐसे सुनते सुनते वो पाटीदार वाड़ी में आए थे। तो उन्होंने कहा कि हम आप पर पूर्ण विश्वास करते हैं, आप जो भी बोलो वो हम करेंगे, क्योंकि अब तो हमारे पास कोई चारा ही नहीं है। थर्टी लाख रुपीस खर्चा किया, कितना?
तीस लाख रुपया खर्च किया, पूरे कंगाल हो गए। उसके बाद हमने कहा कि हम कोशिश कर सकते हैं, हम सिर्फ यज्ञ करेंगे, चलेगा क्या आपको सुबह शाम आपके घर? तो बोलते कुछ भी करो आप, हम सिर्फ आपके सुपुर्द है, आप ही हमारे लिए भगवान है अब। तो हम जिस दिन उन्होंने उनकी बेटी को घर लाया, उसी दिन से, उसी समय से सुबह शाम दोनों वक्त उनके यहाँ हवन होने लगा। और आज तीन महीना कंप्लीट हो गया। धीरे धीरे जब उनको लाया गया व्हील चेयर में, तो उनके जो हाथ की पोजीशन थी वो ऐसी थी, ऐसी टेढ़ी, और ये जो पैर था वो भी ऐसा था व्हील चेयर में, और आँखें इतनी, जो अंदर का जो गोला है वो ऐसे बाहर प्रोजेक्शन हो रहा था, इतना मतलब उनको देख के मतलब किसी को भी मतलब रोना आ जाए ऐसे उनकी हालत थी। जो उनका पहले का फोटो था बीस साल की लड़की, और अब देखेंगे तो जमीन आसमान का फर्क था। तो ऐसे व्यक्ति को दिन रात हवन, मतलब वो कुछ कर नहीं रही थी, सिर्फ बेड पर ही थी, और हम सुबह और शाम हवन करते थे। उस हवन के द्वारा सिर्फ एक महीने के अंदर थोड़ा सा हलचल उनको शुरू हुआ, हाथ और पैर में हल्का हल्का हलचल शुरू हो गया। ऐसे करते करते तीन महीने के बाद जब उसको फिर से टेस्ट करवाया गया तो डॉक्टर ने क्या कहा, मिरेकल है ये सब, मिरेकल दिव्या, उसका नाम दिव्या है। तो उन्होंने कहा कि ये तो मिरेकल है, और सभी डॉक्टर्स उसको मिलने के लिए आते थे, और वहां तीन दिन वो रही और सभी लोग उसको मिलने आ रहे थे जैसे कोई बहुत बड़ा व्यक्ति आ गया हो और उससे मिल रहा हो, सेलिब्रेट कर रहा हो। तो धीरे धीरे ये यज्ञ से देखो, आप कुछ भी नहीं करेंगे, सिर्फ आपके घर यज्ञ चलता रहेगा, तो भी जाने अनजाने में आप वो श्वास प्रश्वास उस वातावरण में ले रहे हैं। सिर्फ उतना श्वास प्रश्वास लेने से भी उनको इतनी प्रोग्रेस हुआ कि आज वो उसका पूरा नली जो है, नाक में से जो नली था, यहाँ जो है एक मशीन लगाया हुआ था, वो भी पूरा निकाल दिया, और अब उसको हाथ से उठा के वो खड़ी रह सकती है। और जो आंखों के सामने जो अंधेरा था वो भी उसको दिखने लगा। बहुत ही आश्चर्य, हम भी मतलब सोच नहीं पा रहे थे कि ये कैसे हो गया। तो हमारे लिए भी ये आश्चर्य की बात है।
सर्वरक्षक परमपिता परमात्मा को कृतज्ञता पूर्वक प्रणाम करते हुए आज यह यज्ञ चिकित्सा एवं प्रशिक्षण दिवस के यह छठवें सत्र में, छठवें दिन में हम प्रवेश कर चुके हैं। आज हम विशेष रूप से मुख्यतया यज्ञ एक चिकित्सा पद्धति है, तो आखिर वो कैसे कार्य करती है, कैसे वो लाभ प्रदान करती है, कैसे कैसे वो कार्य करके हमारे शरीर के अंदर से हमें व्याधि से मुक्ति दिलाने का कार्य करती हैं, इन बिंदु पर हम विशेष रूप से चर्चा करेंगे। और उसके साथ साथ जैसे आपको कल और परसों दो दिन कुछ विशेष औषधियां या सामग्रियों को लिखाने का प्रयास किया गया आचार्य डॉक्टर कमल नारायण जी ने के माध्यम से, जिन्होंने हमें विशेष रूप से कई सारे औषधियों के बारे में, उसके अंदर क्या कंपोनेंट्स होते हैं और किस प्रकार से वो कार्य करते हैं और कौन से औषधियों से कौन से रोग में हम उपयोग ले सकते हैं आदि आदि के विषय में उन्होंने बताया। आगे हमारा जो क्रम रहेगा उसमें हम विशेष रूप से कुछ जो औषधीय द्रव्य हैं जो हमें विशेष रूप से उपयोगी हैं और सब लोगों को हमने जो उपलब्ध भी कराया है पतंजलि योगपीठ के माध्यम से कि अलग-अलग रोगों के अनुसार हम जब चिकित्सा करते हैं तो उस चिकित्सा के लिए एक विशेष हविर द्रव्य की आवश्यकता होती है। आयुर्वेदेषु यत् प्रोक्तं यस्य रोगस्य भेषजं तस्य रोगस्य शान्त्यर्थं तेन तेनैव होमयेत्। आयुर्वेद आदि ग्रंथों में जिन रोग के निवारण के लिए जिन जड़ी बूटियों का सेवन करने के लिए बताया गया है, उन्हीं जड़ी बूटियों से हवन करने से, होम करने से वह वह रोग हमारे शांत होते हैं, दूर होते हैं, नष्ट होते हैं। और इससे अतिरिक्त डॉक्टर ममता सक्सेना जी से लेकर के, डॉक्टर तारा सिंह जी से लेकर के, डॉक्टर कमल नारायण आर्य जी से लेकर के, डॉक्टर आचार्य प्रद्युम्न जी से लेकर के कई सारे ऐसे याज्ञिक साधक या यज्ञ चिकित्सक गण हुए हैं जो पिछले 20 साल, 25 साल, 30 साल से लगातार यज्ञ चिकित्सा को कर रहे हैं और करा रहे हैं और उसका अनुभव प्राप्त कर रहे हैं। और उसमें जो उन्होंने सार भूत में प्राप्त किया हुआ जो 25 साल, 30 साल, 10 साल, 12 साल का जो उनका अनुभव है, उन अनुभव को हमने स्वयं उनको यहाँ बुलाया, कई बार हम उनके पास गए और बहुत ही उसके ऊपर मार्मिक चर्चा और विचारणा और सारे निष्कर्ष जो उनके थे उनको लेने के बाद जो अपने आयुर्वेद आदि ग्रंथ हैं, आयुर्वेद आदि ग्रंथों में भी अलग-अलग धूम्र चिकित्सा प्रकरण जिसमें विशेष प्रकार की औषधियों को अंगारों के ऊपर डाल करके या अग्नि में डाल करके उससे माध्यम से उठने वाली जो गैसें या धूम्र है उनको लेने से रोगों की चिकित्सा आदि से लेकर के यज्ञ चिकित्सा से संबंधित और भी बहुत सारी जो भेषज्य रत्नावली में जैसे यज्ञ को दैवीय चिकित्सा पद्धति बताई गई उससे लेकर के और भी बहुत सारी जगहों पर और अथर्ववेद आदि में विशेष रूप से जो न तम यक्ष्मा अरुंधते नैनम सप्तो अश्नुते यम भेषजस्य गुलगुलो सुरभिर्गंधो अश्नुते से लेकर के यदि क्षितायु यदि वा परेतो यदि मृत्युरंतिकम नित एव तमाहरामि अस्पार्शमेनम सतसारदाय आदि आदि मंत्रों में जो यज्ञ चिकित्सा की विशेष महिमा और उसका जो मंतव्य बताया गया है, उन सब चीजों को ध्यान में रखते हुए और वर्तमान मॉडर्न साइंस में जैसे आज पतंजलि रिसर्च इंस्टीट्यूट पीआरआई के माध्यम से भी जो आज अलग-अलग औषधियों में क्या-क्या कंपोनेंट्स हैं और कौन से कंपोनेंट्स कौन से बीमारी के लिए विशेष करके लाभकारी होते हैं और किस प्रकार से कौन सी जड़ी बूटी किस रोग के लिए उपयुक्त हो सकती है आदि के ऊपर भी गहन अनुसंधान करके जो निष्कर्ष के सामने हमारे सामने आए कि ये जड़ी बूटी विशेष रूप से इस रोग के शांति के लिए होम करने से या हवन करने से उपयुक्त हो सकती है या विशेष लाभ दे सकती है इस रूप में जो सामने आया, उसको ध्यान में रखते हुए हमने कुछ रोगों के अनुसार हवन सामग्री बनाने का प्रयास किया है। उसमें कई सारी हवन सामग्रियों का हमने निर्माण किया है। उसमें से आज मैं आप सभी के सामने दो हवन सामग्री रखना चाहूँगा। आप सभी लोग उसको नोट भी कर सकते हैं, मेरे साथ देख भी सकते हैं और उसके परिणाम भी, प्रत्यक्ष परिणाम भी हम आपके सामने रखेंगे और कैसे वो कार्य करता है वो भी रखेंगे। तो सबसे पहले मैं आपके सामने ये द्रव्य मेरे सामने रखे हुए हैं, इसको आप देख सकते हैं। और हमने दो हवन सामग्री विशेष का निर्माण किया है, बहुत सारी की है, आज आपके सामने दो का रखने जा रहा हूं। एक है श्वासामृत। श्वासामृत जो हवन सामग्री है उसके अंदर देवदारू, जैसे ये हमारे सामने रखा हुआ है, इसको देवदारू कहते हैं। देवदार एक पेड़ विशेष की लकड़ी होती है, इसके अंदर विशेष ऑयल्स भी पाया जाता है, तेल पाया जाता है। और जब हम अग्न्याधान करते हैं तो उस समय हम कपूर आदि का प्रयोग करते हैं। तो कपूर की जगह पर आप इसकी लकड़ी को एक छोटा सा टुकड़ा लेकर के और उसको भी दीपक के माध्यम से प्रदीप्त करके आप वेदी के मध्य में रख सकते हैं। ये बहुत कपूर की तरह ही बहुत तेजी से और बहुत अच्छे से जलता है, क्योंकि इसके अंदर बहुत ही बड़ी मात्रा में ऑयल पाया जाता है। और वह जो ऑयल है वो अस्थमा, दमा से लेकर के जो श्वास से संबंधित बीमारियां होती हैं उनको दूर करने के लिए विशेष करके लाभकारी होता है। तो यह देवदारू, तो आज हम कपूर की जगह पर विशेष रूप से आपको इस लकड़ी के माध्यम से दीप प्रज्वलन करके हम दिखाएंगे, बताएंगे। दूसरा है हल्दी, हरिद्रा जिसको बोलते हैं, हरिद्रा खंड जिसको बोलते हैं, हल्दी बोलते हैं। ये हल्दी है हमारे सामने जो हम खाते हैं अपने घर में, टर्मरिक जिसको बोलते हैं, जिसका चूर्ण करके हम अपने घर में प्रयोग लेते हैं। और आज पूरी दुनिया है एंटीबायोटिक के रूप में और विशेष रूप से दूध में इसको डाल करके और दूध को उबाल करके और फिर उसका सेवन करना, इस प्रकार का इसका लाभ अलग-अलग रोगों के लिए अलग-अलग रूपों में देखा गया है। और आयुर्वेद आदि ग्रंथों में भी जो कंद होते हैं, जमीन में होते हैं, उसमें सबसे श्रेष्ठतम पदार्थों के अंदर दूसरे नंबर पर यह हल्दी को गिना है। पहले नंबर पर अदरक और दूसरे नंबर पर यह हल्दी आती है। तो यह दूसरी हल्दी श्वासामृत हवन सामग्री के अंदर दूसरा है हल्दी। पहला है देवदारू, आप लिख सकते हैं, अपने घर में भी इन जड़ी बूटियों को लेकर के आप हवन सामग्री बना सकते हैं और हवन कर सकते हैं। अन्यथा आप तैयार यदि लेना चाहते हैं तो उसके लिए भी हमने व्यवस्था की है, तो वो आप ऑनलाइन भी अपने घर पे मंगा करके और इस सामग्रियों का प्रयोग कर सकते हैं। तो पहला है देवदारू, दूसरा है हल्दी, तीसरा है तेज पत्ता। यह हमारे सामने, हमारे पास तेज पत्ता रखा हुआ है। यह तेज पत्ता हर किसी के घर में होता है, हर कोई दाल बनाते हैं तो उसमें इसका प्रयोग करते हैं। इसमें भी एक विशेष प्रकार का ऑयल पाया जाता है और वह जो ऑयल होता है वो विशेष करके हमारे श्वास से संबंधित ही रोग नहीं अपितु अनेक प्रकार के रोगों की शांति के लिए विशेष करके लाभप्रद और उपयोगी होता है। और यहाँ तक देखा गया है कि इस पत्ते के ऊपर थोड़ा सा नीम का ऑयल और उसके ऊपर कपूर लगा करके इस पत्तों को यदि हम जला दें तो मच्छर से जो प्रताड़ित स्थान होता है, जहां पे बहुत अधिक मात्रा में मच्छर होते हैं, वह भी दूर हो जाते हैं और उसके साथ साथ जो श्वास से संबंधित जितने भी रोग हैं उनसे हमारा बचाव होता है और यदि वो रोग हो चुके हैं तो उससे भी हमें शांति मिलती है, मुक्ति मिलती है। उसके बाद है गुग्गुल। यह हमारे पास गुग्गुल रखा हुआ है, ये मैं आपको प्रतिदिन बताता बताता रहता हूँ। और न तम यक्ष्मा अरुंधते नैनम सपथो अश्नुते यम भेषजस्य गुलगुलो सुरभिर्गंधो अश्नुते। जिस व्यक्ति को इस गूगल की धुनी मिलती है, जिस व्यक्ति को इस गूगल का जलने के बाद जो ऊर्जाएं उत्पन्न होती है वो प्राप्त होती है, उसको यक्ष्मा, राजयक्ष्मा अर्थात जो सूक्ष्म रोग कहे गए, गंभीर रोग कहे गए हैं, वह रोग भी कैसे उनको हो सकते हैं, किसी भी रोग से वो कैसे प्रताड़ित हो सकते हैं, किसी भी रोग से उनको कैसे पीड़ा प्राप्त हो सकती है, इस प्रकार से बताएगा। और इसी प्रकार प्राकृतिक पांच तत्वों के संतुलन के लिए भी इस गुगुल का प्रयोग, घृत गुलगुलो होमे च, घृत और गुगुल के होम से सर्वोत्पातादि मर्दनम का सभी प्रकार के उत्पात शांत हो जाते हैं। गुगुल के बाद यह हमारे पास है राल। गूगल के बाद ये है लाख, एक है हमारे पास राल, यह है लाख। ये लाख एक कीड़ा विशेष होता है और वह पेड़ एक विशेष होता है, उसके माध्यम से यह उत्पन्न होता है और ये कई सारे चीजों में यह प्रयोग में आता है। कुछ चीजों को चिपकाने आदि के रूप में भी इस लाख का प्रयोग लेते हैं और विशेष करके आयुर्वेद आदि ग्रंथों में भी लाख के अनेक गुण बताए गए हैं। उसमें से कीटाणुरोधक बैक्टीरिया आदि को नाश करने के लिए भी और जो वायु प्रदूषण है उस वायु प्रदूषण से भी बचने के लिए जो हमारे प्राचीन ग्रंथों में सुश्रुत संहिता में विशेष रूप से राल, लाख, गुगुल, वच, जैसे हमारे सामने वच रखी, गुड़ वच रखी हुई है पहली ही, तो ये गुड़वच आदि आदि, फूल प्रियंगु आदि कई सारे ऐसे द्रव्य हैं जिनके मिश्रण से, वो भी मैं आपको लिखाऊंगा, उसको अंगारों के ऊपर डाल करके जो धुनी उठती है उस धुनी को वायुमंडल के अंदर प्रसरित करने से वायुमंडल के अंदर जो विषाक्त गैसों का बढ़ना या प्रदूषित होना जो होता है वह भी शांत हो जाता है, ठीक हो जाता है, इस प्रकार का भी गुण। तो यह है हमारे पास लाख।
इसी प्रकार से यह राल है। राल साल एक पेड़ कहा जाता है, विशेष करके छत्तीसगढ़ आदि या उड़ीसा आदि में विशेष रूप से इसके पेड़ पाए जाते हैं। उसका यह गोंद होता है। साल पेड़ के गोंद को राल बोलते हैं और इस राल की धुनी से बच्चों के रोगों को दूर करने से लेकर के, वायु को शुद्ध करने से लेकर के अनेक प्रकार के श्वास संबंधी रोगों को दूर करने में विशेष करके ये लाभकारी होता है। और उसके बाद ये हमारे पास रखा हुआ है खस। आप सभी लोग खस का शरबत पीते हैं, ये शीतल होता है, ठंडा होता है। और इस खस की धुनी से या खस के जलने पर जो गैसें उत्पन्न होती है, इसका भी एक विशेष ऑयल बनाया जाता है, वह भी विशेष अलग-अलग रोगों के लिए उपयुक्त होता है। तो ये जो खस है उसका प्रयोग भी विशेष रूप से इस श्वासामृत हवन सामग्री के अंदर हमने किया है। अर्थात यह जो मेरे सामने दो, दो चार, दो छह और सात, इन सात जड़ी बूटियों को मिला करके हमने एक श्वासामृत हवन सामग्री का निर्माण किया है, जो विशेष रूप से अस्थमा, श्वास का फूलना, हिचकी, सर्दी, नजला, एलर्जी आदि जो रोग हैं, उन रोगों को दूर करने में बहुत विशेष रूप से सहायक होते हैं या विशेष रूप से लाभप्रद होते हैं उन रोगों को शांत करने के लिए या उन रोगों को दूर करने के लिए। तो ये श्वासामृत हवन सामग्री का थोड़ा मैंने परिचय कराया, आप अपने घर में भी इसको बना सकते हैं। और यह हवन सामग्री के अंदर देवदारू, हल्दी, तेजपत्ता, गुग्गुल, लाख, एरंड के जड़ भी हम इसमें ले सकते हैं, राल, खस, इनसे निर्मित यह श्वासामृत हवन सामग्री का निर्माण हुआ और इससे अस्थमा, दमा, श्वास का घुटना, हिचकी, सर्दी, नजला, एलर्जी आदि रोग इससे शांत होते हैं, दूर होते हैं। इसी प्रकार यह दूसरी हवन सामग्री के कुछ द्रव्य मेरे पास रखे हुए हैं। यह विशेष रूप से हृदय हवन सामग्री, हार्ट से संबंधित, हृदय से संबंधित जो रोग होते हैं उनको शांत करने के लिए, उनको दूर करने के लिए यह विशेष करके लाभकारी होता है। उसमें अर्जुन, अर्जुन आप सब लोग जानते हैं, पूरे संसार में आज परम पूज्य स्वामी जी महाराज ने इस अर्जुन को, ये अर्जुन चूर्ण है हमारे पास, अर्जुन की छाल का चूर्ण, इस अर्जुन की छाल के चूर्ण का प्रयोग या अर्जुन की छाल को भी सीधा रूप में हम प्रयोग ले सकते हैं, विशेष रूप से हार्ट के लिए बहुत ही ज्यादा उपयोगी होता है। दूसरा है पुष्कर मूल, यह पुष्कर मूल है जिसको पोहकर मूल भी बोलते हैं और भी अलग-अलग नामों से इसको पुकारा जाता है या बोला जाता है।
यह पुष्कर मूल होता है, इस प्रकार की ये जड़ उनकी होती है और बहुत भारी होता है, वजनदार होता है और सीलन से युक्त होता है। जैसे गिलोय होती है, सूखती नहीं, ऐसे ये भी सूखते नहीं बिल्कुल ही, और गीले टाइप के भी रहते हैं, लेकिन ऐसा भी नहीं कि बिल्कुल वो भी गीले भी रहते हैं, लेकिन ये बहुत ही भारी होते हैं, इसके अंदर मॉइस्चर की मात्रा पर्याप्त पाई जाती है। ये पोहकर मूल, पुष्कर मूल, ये विशेष करके हृदय रोगों के लिए लाभकारी होता है। और उसके बाद है यह जटामासी। ये जटामासी भी विशेष करके लाभकारी होती है। यह एक पौधा विशेष होता है, उसकी जड़ के अंदर यह पैदा होती है और उसकी जड़ को निकाल करके इस रूप के ये उनके भाग होते हैं, उसको निकाले जाते हैं और उसको अच्छे से साफ सुथरे करके छांव में सुखा करके तैयार करते हैं। यह सुगंधित भी होती है, रोग निवारक भी होती है और हृदय रोग के लिए विशेष करके लाभकारी होती है। इसके बाद है हमारे पास वच, जो सबसे प्रथम रखी हुई है। ये वच तो अनेक प्रकार के रोगों को दूर करने के लाभकारी और हार्ट रोग के लिए तो यह बहुत ही उपयोगी होती ही होती है, लेकिन हार्ट हृदय रोग के साथ साथ जो हार्मोनल अनबैलेंस है उसको भी ठीक करने के लिए यह वच एक जड़ है। वच की यह जड़ होती है और जड़ में से इसको निकाला जाता है और फिर अच्छे से धो करके छांव में सुखा लेते हैं। तो यह जो वच है यह भी हमारे लिए बहुत ही ज्यादा उपयोगी होती है और आयुर्वेद आदि ग्रंथों में तो भूतोन्माद से लेकर के अनेक प्रकार के रोगों को दूर करने के लिए, मानसिक असंतुलन, मिर्गी से लेकर के, साइनस से लेकर के अनेक ऐसे रोग हैं जिनको हम इस वच की धुनी से हम ठीक कर सकते हैं और बैक्टीरिया को नाश करने के लिए बहुत उत्तम रीति से कार्य करते हैं। आप अंगारों के ऊपर डालें और उससे निकलने वाली जो धुनी है वह जब फैलती है तो उससे सारे प्रकार के जो बैक्टीरिया हैं वो दूर हो जाते हैं, नष्ट हो जाते हैं। इसी प्रकार से यह दालचीनी है, ये सभी के घर में पाई जाती है, सब अपने घर में मसालों के रूप में इनका प्रयोग लेते हैं। यह दालचीनी विशेष रूप से एक सुरभि, एक सुगंधि भी इसमें बहुत ही अच्छी होती है और यह दालचीनी हृदय रोग के लिए विशेष करके लाभकारी उपयोगी होती है और इसके साथ साथ कफज रोगों के लिए, अन्य कफज रोगों में भी बहुत ज़्यादा उपयोगी होती है। और उसके बाद यह है रासना। ये रासना पत्ती है हमारे पास। ये रासना भी बहुत ही ज़्यादा उपयोगी होती है हार्ट रोगों को, हृदय रोगों को ठीक करने के लिए। इन सारी जड़ी बूटियों का हम सेवन करें, इन सारी जड़ी बूटियों का क्वाथ बना करके पिए या इन्हीं जड़ी बूटियों का हम हवन करें तो उससे हमारे वह वह रोग ठीक हो जाते हैं। तो हमने जो हृदय हवन सामग्री बनाई है उसमें अर्जुन की साल, पोखरमूल या पुष्करमूल, जटामासी, वच, रासना और दालचीनी, इसका हमने विशेष सम्मिश्रण करके हृदय हवन सामग्री बनाई है और आप अपने घर में ही इन जड़ी बूटियों को ला करके खुद निर्माण कर सकते हैं। और इसे हृदय रोगी, जिसमें विशेष रूप से हृदयाघात जिसको हार्ट अटैक कहते हैं, उच्च रक्तचाप, या हृदय संबंधी हर उपचार में यह उपयुक्त होती है हृदय हवन सामग्री। इसका आप विशेष रूप से प्रयोग या उपयोग अपने जीवन में आप ले सकते हैं। तो यह आपको विशेष रूप से दो हवन सामग्री से मैंने आपको परिचित कराया, एक श्वास से संबंधित रोग, दूसरा हार्ट से संबंधित रोग। इन दोनों रोगों से शांति प्राप्त करने के लिए, उन दोनों रोगों से मुक्ति पाने के लिए इन दो हवन सामग्री का हम प्रयोग ले सकते हैं।
हमारे साथ एक संतोष साठे करके गृहस्थ आए थे, वो मेरे रूम में थे। उनका करीब आठ से दस साल पहले एक्सीडेंट हो गया था और एक्सीडेंट में उनकी इतनी बड़ी इतनी बड़ी जख्म थी जो कोई डॉक्टर ठीक नहीं कर पा रहे थे। ना उनको डायबिटीज़ था, ना उनको कोई चीज़ थी, स्किन पूरी निकली हुई, रोज सवेरे वो ड्रेसिंग करते थे। तो वो भी इसी कार्यक्रम में आए थे। हाँ, दे, हाँ, घाव देखा नहीं जाता था। ओके, और जब उन्होंने हम लोगों का रूम में बात हुई, मैंने कहा कि आपने इतना कोशिश करके देखा है तो क्यों ना हवन का भी आप देखो उसको कोशिश करके। उन्होंने हवन का एक काम किया और अभी उनकी 40% स्किन आ गई है उनको पैर के ऊपर।
कमाने के चक्कर में रोग को ले लिया साथ में, डायबिटीज आ गई और इतनी बड़ी कि जिसमें इंसुलिन लेने के बाद भी असर नहीं होता था। उस स्टेज तक पहुँच गया था मैं, उस स्टेज तक मैं पहुँच गया था। इन्होंने बताया यज्ञ के बारे में कैसे है, क्या फायदे हो रहे, कितने लोगों को फायदा हो रहा है। तो फिर मैं सोचा चलो और तीन दिन इन्वेस्ट करूँ इसमें। इन्वेस्ट किया मैंने, चलो तीन दिन मैं जाके देख के आऊँ यज्ञ में क्या फायदा होता है। तीन दिन में गया और पहले ही दिन जो असर हुआ, शायद वो मेरे जीवन में बहुत बड़ा परिवर्तन था। पहले ही दिन से जैसे जैसे दूसरा तीसरा दिन, और ऐसा लगने लगा कि शायद यज्ञ ही हमारा जीवन है। और मेरे शरीर में तो परिवर्तन सौ टका आ गया है। मैं 99% नहीं बोलूँगा, 100% मेरे जीवन में भी परिवर्तन आ गया और मेरे रोग में भी परिवर्तन आ गया।
महिला मंडल के ग्रुप में ये प्रयोग शुरू किया, खाली हवन सिखाऊँगी मैं। धीरे धीरे सिखाने के बाद जो घी का लेपन हम लगाते थे उसमें 40 टू 50 परसेंट लेडीज लोग का नी पेन दूर हो गया है। मेरा खुद का एग्जाम्पल है, मेरा राइट व्रिस्ट, ये थंब यहाँ से बेंड नहीं हो रहा था, ऑपरेशन की डेट थी, लेकिन मैं बच्चों को पढ़ाती थी तो मैंने वो डेट डिले करा के अप्रैल में की थी, लास्ट मंथ।
फिर धीरे धीरे वो हवन का घी ही लगाते लगाते मुझे ये हाथ में भी ठीक हो गया ना, मैंने ऑपरेशन कराया, अभी सारा काम मैं खुद करती हूँ। मैं ट्यूशन्स लेती हूँ, बच्चों को सर्दी खांसी जब होती है मैं उनके पेरेंट्स को वही बोलती हूँ, आप कोई डॉक्टर के पास मत जाइए, मैं घर पे हवन करती हूँ, उसी में उनको बिठा के मैं उनका इलाज करूँगी। आज वो बच्चे लोग मम्मी पापा को नहीं बोलते, मम्मी को बोलेंगे आम्ही टीचर कडे जाणार, आमची टीचर आम्हाला स्वस्थ करून देते। और मैं खाली हवन करा के गायत्री मंत्र का उनको मंत्र सिखा के नीलगिरी लास्ट में और गूगल डाल के जो धुआं उठता है उसमें लंबी लंबी ब्रीदिंग कराती हूँ और उससे उनका आज लंग्स प्रॉब्लम है, जो भी सर्दी खोखला है सब दूर हो चुका है। और मैं हमेशा हमारे यहाँ मंदिर में अमावस्या को हमेशा पाँच बजे यज्ञ हर महीने कराती हूँ मैं, और उससे बहुत जन को फायदा हुआ है। और आप इतना समझिए, जब मुझे इतना फायदा हुआ, इतने बड़े बड़े एग्जाम्पल्स हैं हमारे सामने, तो आप क्यों ना ये प्रयोग करें।
यज्ञ भारतीय संस्कृति का मूल है।
तो आइए हम संकल्प लें, संसार के श्रेष्ठतम कर्म यज्ञ को अपनाएं, पिंड और ब्रह्मांड में संतुलन कायम करने वाले यज्ञ को अपने जीवन का अभिन्न अंग बनाएं एवं प्रकृति मां के प्रति अपने ऋणों को अदा करें।
विश्व स्वास्थ्य का एक नारा, यज्ञ से होगा जग उजियारा। भारतीय संस्कृति की अमूल्य विरासत यज्ञ की महिमा को जानने हेतु वैदिक चैनल पर प्रतिदिन प्रातः एवं सायं साढ़े ग्यारह बजे यज्ञ महिमा कार्यक्रम से जुड़ें। विशेष जानकारी हेतु संपर्क करें। मोबाइल नौ शून्य छह आठ पाँच छह पाँच तीन शून्य छह।